Hello students, natural resources chapter 8 class 10 Gujarat board में आपका स्वागत है। यहाँ पे ये चैप्टर पूरा मैंने डिटेल में समझा दिया है। यहाँ पे सिर्फ रिवीजन होने वाला है, फास्ट फॉरवर्ड क्विकली रिवीजन होने वाला है। ये चैप्टर बोर्ड में 3 मार्क के लिए पूछा जाता है, सिर्फ और सिर्फ सेक्शन सी में एक क्वेश्चन आ सकता है, पर उसमें दिक्कत ये है कि एक ही क्वेश्चन 3 मार्क का पूछ ले या 3 क्वेश्चन एक एक मार्क के भी पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे एक एक मार्क के क्वेश्चन को भी ध्यान में रखा जाएगा और 3 मार्क का एक क्वेश्चन कैसा आ सकता है उसे भी ध्यान में रखा जाएगा। सो, उस हिसाब से मैं यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड क्विकली रिवीजन करवाने वाला हूँ। आधे घंटे में ये चैप्टर आपके दिमाग में घुस जाएगा, आपके दिमाग में होगा ये चैप्टर, और जैसे ही एग्जाम में आएगा ये सारी चीज़ें यहाँ से रिवाइज करी है तो सीधी एग्जाम में याद आ जाएगी। तो बिना टाइम लिए, बिना टाइम वेस्ट किए, let's go and learn that chapter फटाफट क्विकली। मेरा नाम है harsh barasiya, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इसे शेयर कर देना, कमेंट कर देना, अपने दोस्तों से खास शेयर कर देना। ओके, सो यदि आपको ये चैप्टर डिटेल में पढ़ना है तो मेरे यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, अदरवाइज मेरे मोबाइल नंबर पे भी लिंक मिल जाएगी। So let's learn it. So यहाँ पे सबसे पहले बताया गया है कि रिसोर्सेज क्या है, किसे रिसोर्सेज कहते हैं, define resources, what is called resources. तरह तरह के क्वेश्चंस आपके सामने आएंगे, पर यहाँ पे ये टोटल ये 5 पॉइंट पढ़ने के बाद आपके रिसोर्सेज का जो भी क्वेश्चन है वो पूरा सोल्व हो जाएगा, रिसोल्व हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे ये बात करी गई है कि रिसोर्सेज क्या होते हैं, यहाँ पे जो हमारी नीड सेटिस्फाई करते हैं उसे रिसोर्स कहते हैं। बाद में यहाँ पे बताया गया है कि एलिमेंट्स तो कहीं सारा है नेचर के पास, पर सब के सब रिसोर्स नहीं कहलाते हैं। तो थर्ड पॉइंट में क्या कहा है, this elements can be resource. वो तब रिसोर्स बनते हैं जब हम उसे यूटिलाइज कर पाते हैं हमारी एक्सपर्टाइज और हमारे नॉलेज से, otherwise they are not resources. फिर यहाँ पे फोर्थ पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट है कि रिसोर्सेज क्या है। यहाँ पे 3 चीज़ें मैंने बताई है। सबसे पहले कि जिस चीज़ के ऊपर हम मैन डिपेंडेंट है, दूसरा वो चीज़ जो है वो हमारी नीड सेटिस्फाई करती होनी चाहिए, तीसरे पॉइंट में यह है कि उसे हम हमारी फिजिकल इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी से यूज़ कर पाते हो, that is called resources according to the text book. ठीक है, लास्ट पॉइंट में पूरा सॉल्यूशन, एकदम पूरा एसेंस बताया गया है। क्या है कि एनीथिंग, कुछ भी हो, which is use to fulfil the needs of human is called a resource. जो हमारी नीड्स पूरी कर सके that is called resource. बाकी चीज़ें भाड़ में जाए, हमारी नीड्स पूरी होती है that is a resource for us. So ठीक है, यहाँ पे 5 पॉइंट हमारे एलिमेंट्स कई सारे हैं, पर जो हमारी नीड्स पूरी कर पाते हैं हमारी एक्सपर्टाइज, हमारे नॉलेज से, हमारी इंटेलेक्चुअलिटी से, हमारी फिजिकल कैपेसिटी से, जिसे हम हमारे यूज़ में ले सकते हैं, that is a resource, nothing else. उसके बाद यहाँ पे देखो क्या लिखा गया है। इन एंशिएंट टाइम में क्या होता था कि मैं ये नहीं जानता था कि ज़मीन के अंदर कितनी सारी चीज़ें बरीड है।
और इसीलिए सारे मिनरल्स हम नहीं निकाल पाते थे, तो उस समय पे वो रिसोर्स नहीं था because they were not used, उसे यूज़ नहीं किया जाता था। सेवन पॉइंट में यहाँ पे ये लिखा है कि टुडे those extremely useful, क्योंकि हमारे पास साइंस है, हमारे पास टेक्नोलॉजी है, तो हम माइनिंग करके खड्डा खोद के बाहर निकाल के सब कुछ यूज़ कर पाते हैं। That's why that is resource. यहाँ पे natural resources के दो यहाँ पे पहलू बताए गए हैं, virtues of utility and capability to work, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। और नाइन्थ पॉइंट जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखा जाए, तीन चीज़ों का जब इंटरसेक्शन होता है, इंटरेक्शन होता है, तभी रिसोर्सेज बनते हैं, nature, man and the culture. तीनों का यहाँ पे इंटरेक्शन होना चाहिए, तभी जाके वो रिसोर्सेज बनते हैं। फिर यहाँ पे बात करी गई है यूजेस ऑफ रिसोर्सेज, रिसोर्सेज के कितने यूजेस है, कई तरह से हम रिसोर्सेज को यूज़ कर पाते हैं। कई सारी एक्टिविटीज़ है एग्रीकल्चर से लेकर इंडस्ट्री तक जो पूरे के पूरी रिसोर्सेज के ऊपर डिपेंडेंट है। रिसोर्स नहीं है तो कुछ भी नहीं है। तो क्या है जानते हैं, देखो तीन यहाँ पे मेन रिसोर्सेज हमारे पास जिसका हम यूज़ करते हैं, तीन तरह से हम रिसोर्सेज को यूज़ कर पाते हैं। उसमें से पहला है रिसोर्स एज अ फूड। फूड खाने के लिए जो भी हम खाते हैं वो चीज़ें सारी कहाँ से आती है, नेचर से आती है, एज ए रिसोर्स हम उसका यूज़ करते हैं। देखो यहाँ पे फूड आइटम, सबसे पहले ए पॉइंट फ्रूट, फिर क्रॉप्स जो हमें एग्रीकल्चर से मिलता है, फिर milk and milk products, meat जो डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स हमें देते हैं, और फिश जो रिजर्वर्स पानी, तालाब, ओशन कहीं से भी मिलती है वो फिश एंड हनी। ये सारे कुछ एग्जांपल्स हैं जो फूड एज ए रिसोर्स हम लेते हैं। जब आपको क्वेश्चन पूछा जाए कि यूजेस ऑफ रिसोर्सेज बताओ तो उसमें से ये तीन पॉइंट लिखने हैं। पहला है रिसोर्स एज ए फूड, अब दूसरे में हम जाते हैं resource as a source of raw material, और तीसरा है resources as energy resources. So दूसरा पॉइंट यहाँ पे है जहाँ से इंडस्ट्रीज को रॉ मटेरियल मिलता है वो भी उसके लिए एक रिसोर्स बन जाता है। कैसा कैसा रॉ मटेरियल मिलता है देखो यहाँ पे बताया गया है, कई सारी many industries are just and just dependent on resources. Raw material उसका वहाँ से आता है नेचर से। वेरियस गुड्स जो फॉरेस्ट से लाते हैं फर्स्ट पॉइंट में लिखा है। दूसरा एग्रो प्रोडक्ट्स, वूल, हाइट्स मतलब चमड़ी, मीट वो एनिमल से मिलता है, और मिनरल्स और जो माइनिंग करके हम बाहर से खोद के निकालते हैं वो सारा raw material as a resource है इंडस्ट्रीज के लिए। तीसरा पॉइंट है यूजेस ऑफ रिसोर्सेज में ये तीन पॉइंट, ये क्वेश्चन तीन मार्क में बोर्ड में बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये तीनों के तीनों पॉइंट आपको लिखना पड़ेगा, resources of food, resources source of raw material, और तीसरा मैं यहाँ पे आपको समझा रहा हूँ एनर्जी रिसोर्स, जहाँ से हमें एनर्जी मिलती है। कोल, पेट्रोलियम, रेडबुल नहीं, ना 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 ना, कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस जो इंडस्ट्रीज में भी काम आता है, डोमेस्टिक फ्यूल में भी काम में आता है बच्चों। उसके बाद एनर्जी और भी जनरेट करी जाती है, कहाँ से, सोलर इंसुलेशन कैसे, विंड से, sea waves, tides and ebb से, वाटरफॉल से, ये सारी चीज़ें मैंने डिटेल में समझाई है। उसके लिए मेरा वीडियो अलग से यहाँ पे फास्ट रिवीजन में करवा रहा हूँ और सिर्फ एनालिसिस हम यहाँ पे कर रहे हैं कि क्या कितना कैसा लिखना है, ठीक है। उसके बाद ये तीन पॉइंट हो गए। यहाँ पे है टाइप्स ऑफ रिसोर्सेज, कितने क्लासिफिकेशन करे गए हैं, on the basis of ownership है, on the basis of reavailability है, on the basis of distribution centres है। आपकी स्कूल के एग्जाम में एक दो मार्क पे पूछा जा सकता है, तो याद रखा जाए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो types of resources on the basis of ownership, यहाँ पे तीन रिसोर्स है ओनरशिप के बेस पे। यहाँ पे तीन रिसोर्स आपको बताए गए हैं, तीनों के तीनों रिसोर्स को आपको डिफाइन करने को बोला जा सकता है। Define individual resource, define national resource, define global resource. तो इंडिविजुअल क्या है, जो इंडिविजुअल और फैमिली का ओनरशिप में है उसे इंडिविजुअल रिसोर्स कहते हैं। Example land and building. National resource क्या है, जो कंट्री और रीजन की ओनरशिप में है, आर्मी, इंटरनेशनल ट्रेड। और ग्लोबल रिसोर्स को डिफाइन करने को बोला जाए तो और physical, all physical non physical resources जो ह्यूमन वेलफेयर के लिए काम में लिए जाते हो उसे कहते हैं ग्लोबल रिसोर्स। जो वर्ल्ड वाइड जो भी रिसोर्स है जो ये ह्यूमन वेलफेयर में काम में आते हो। ये रहा basic of basis of ownership के नाम से। फिर यहाँ पे है resources can classified as follow on the basis of the distribution को ध्यान में रखते हुए रिसोर्सेज को यहाँ पे क्लासीफाई करा गया है। ये भी डिफाइन करने को बोला जा सकता है, बोर्ड में ये पूछ चुके हैं ऐसे क्वेश्चंस। यूनिवर्सल रिसोर्स डिफाइन करने को बोले तो कौन है यूनिवर्सल रिसोर्स? यूजफुल सारे गैसेस जो एटमॉस्फेयर में अवेलेबल है, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन वगैरह वगैरह वगैरह। एग्जाम्पल्स भी पूछ सकते हैं कि नाइट्रोजन और oxygen are included in which type of resource, universal resource. Generally available resource मतलब क्या, जो इजीली अवेलेबल है, land, soil, water, pasture land. Rare resources को आपको कहे कि डिफाइन करो तो those available at limited places, कुछ प्लेसेस पे जो मिलते हो, जैसे कि minerals like coal, petroleum, copper, gold, uranium. और ये बोर्ड में पूछा गया था मार्च 2020 में, सोलिटरी रिसोर्स को डिफाइन करो तो minerals available at only one और टू प्लेसेस पे जो अवेलेबल है पूरे वर्ल्ड में, वन और टू प्लेसेस, ज्यादा नहीं, उसे कहते हैं सॉलिटरी रिसोर्स। और उसका एग्जाम्पल यहाँ पे है chrysolite, which is available Greenland में ही मिलता है, वो सिर्फ और सिर्फ ग्रीनलैंड में मिलता है। उल्टा सवाल करके पूछ ले कि एक रिसोर्स है कायरोलाइट जो ग्रीनलैंड में मिलता है, व्हाट टाइप ऑफ रिसोर्स, ये ये जो रिसोर्स है उसे कौन से रिसोर्स में हम उसे इंक्लूड करेंगे, सॉलिटरी रिसोर्स, क्योंकि एक ही जगह पे मिलता है। फिर यहाँ पे है रिसोर्सेज को और भी मेथड पे क्लासीफाई करा जाता है, जैसे कि दो मेथड यहाँ पे है, renewable resource, non renewable resource. कुछ रिसोर्स ऐसे हैं, देखो रिन्यूएबल रिसोर्सेज के बारे में मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। फर्स्ट पॉइंट में लिखा है रिन्यू जो बार बार होता हो उसे रिन्यूएबल रिसोर्स कहते हैं। स्कूल की वो आपकी एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है इनएग्जिस्टेबल रिसोर्सेज के एग्जाम्पल दो और डिफाइन करो, तो इनएग्जिस्टेबल और renewable resources both are the same. तो यहाँ पे लिखा है रिप्रोड्यूस जो खुद को कर ले ड्यूरिंग the specific time, तो उसे कहते हैं रिन्यूएबल और इनएग्जिस्टेबल रिसोर्स। दो नाम है उसके। उसके एग्जाम्पल्स यहाँ पे है solar insulation, wind, birds, animals, bio resources. ये कभी खत्म नहीं होते, ये पैदा होते रहते, रिप्रोड्यूस होते रहते, रिप्रोड्यूस होते रहते हैं। इसे हम रिन्यूएबल रिसोर्स कहते हैं। फिर नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स क्या है, जो यहाँ पे तीन पॉइंट दिया गया है, आपको कभी भी पूछ ले कि नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स क्या है, तो आपको ध्यान में रखना है A B C point can not be reuse, can not be reproduce, can not be reformed. ना रीयूज होता है, ना रिफॉर्म होता है, ना रिप्रोड्यूस होता है, that is non renewable resource. उसके एग्जाम्पल लास्ट में दिए है, देखो mineral, coal, natural gas, petroleum, ये सारे के सारे इस कैटेगरी में आते हैं। ठीक है, यहाँ पे ये दो तीन मार्क में आपको आ सकता है स्कूल के एग्जाम में, और ये पूरा का पूरा डिफाइन करने को बोल सकते हैं, डिफाइन करो renewable and non renewable resources, तो तीन मार्क में भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यहाँ पे planning and conservation of resources, planning करना है, कंजर्व करना है, उसे बचाना है, उसे मेंटेन करना है, तो कैसे मेंटेन करें? हमारी नीड्स अनलिमिटेड है, रिसोर्स लिमिटेड है। हमारी नीड्स अनलिमिटेड है, रिसोर्स लिमिटेड है भाई। और यहाँ पे दूसरे पॉइंट में ये बताया गया ड्यूरिंग लास्ट 100 इयर्स, लास्ट 100 सालों के अंदर अंदर रिसोर्सेज का यूज इतना बड़ा, इतना बड़ा। रीजन बताओ क्यों बढ़ा, तो आप ठीक तरह से रीजन यहाँ पे बता सकते हैं कि extraordinary development, science and technology में बहुत ही डेवलपमेंट हुआ। और दूसरा रीजन जो लास्ट हंड्रेड ईयर्स में रिसोर्सेज का यूज बढ़ा, उसके पीछे का दूसरा रीजन पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। हम आज़ाद हुए 35 करोड़ थे, अभी 135 करोड़, सिर्फ 100 करोड़ नहीं, बहुत ही हुआ, 100 करोड़ बढ़ गए, तो रिसोर्सेज का खात्मा तो होना ही था। तीसरे पॉइंट में लिखा है कि यदि हमने सीरियसली नहीं सोचा इस बारे में तो बहुत ही खराब असर हो सकती है। सो, इस मैटर पे ध्यान देना चाहिए। So it is our duty to conserve the resources. फिर फिलोसॉफी यहाँ पे है कि resources should be conserved and should be used rationally. ये तो आप लिख सकते हो अपने आप से। कंजर्वेशन का मतलब यहाँ पे बताया गया है, कंजर्वेशन करने की बात जब आती है तो क्यों आती है, तभी आती है कि जब you have a scarcity of resources, resources की कमी है तब आप कंजर्वेशन के बारे में सोचते हो, otherwise you can not think about it. Seventh point, if the resources are exploited at the current rate, ये अभी इस इस वक्त इस टाइम पे रिसोर्सेज को जिस तरह से हम खत्म कर रहे हैं, हैपहैज़र्डली, इरेशनली, जरा भी केयर नहीं ले रहे, बहुत ही खराब तरीके से कर रहे हैं, तो यहाँ पे एक बात सोचने को मन कर रहा है, दिमाग में आ रही है कि इन फ्यूचर करंट लाइफस्टाइल चलाना भी एक ड्रीम बन जाएगा, एक स्वप्न बन जाएगा, नहीं चल पाएगी करंट लाइफस्टाइल। फिर इसमें तीन चीज़ें यहाँ पे एडवाइस दी गई है कि इसका यूज़ रैशनली करें, उसे कंजर्व करें, एंड हो सके तो रीयूज़ करें। और लास्ट पॉइंट में आपको पूछा जा सकता है एक मार्क के लिए सवाल, डिफाइन कंजर्वेशन। कंजर्वेशन है क्या, वो डिफाइन करने को बोला जाए तो आपको ये डिफाइन करना है, ये पूरी डेफिनेशन लिख देनी है, उसके मुंह पे मारनी है। देखो, when there is a danger of existence on the life of tree and human, इंसान और ट्री मतलब फॉरेस्ट और इंसान दोनों की लाइफ पे, अस्तित्व पे यदि खतरा है और उसके लिए जो भी अरेंजमेंट करना पड़े, that arrangement is called conservation.
हाँ, तो इसे कहते हैं कंजर्वेशन। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे समझते हैं प्लानिंग कंजर्वेशन को थोड़ा और डिटेल में, ये भी आपको सवाल आ सकता है, प्लानिंग एंड कंजर्वेशन डिटेल में समझाओ। ठीक है, यहाँ पे फर्स्ट ये बताया गया है कि इन्फॉर्मेशन हमें गैदर करनी चाहिए, इन्फॉर्मेशन हमें लेनी चाहिए यूटिलाइज रिसोर्स की, अनयूटिलाइज रिसोर्स की और प्रोबेबल रिसोर्सेज जो भी कंट्री के जो भी रीजन के हैं उसकी सारी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले हमारे सामने आनी चाहिए। फिर यहाँ पे दूसरे पॉइंट में ये बताया कि रिसोर्सेज जो लिमिटेड है, नॉन रिन्यूएबल है, उसके साथ दो चीज़ होनी चाहिए। पहला, उसे साइंटिफिकली एक्सप्लोइट करना चाहिए, मतलब साइंटिफिकली हमें यूज़ करना चाहिए, केयरफुली हमें यूज़ करना चाहिए। और दूसरा, यूज़ जब ज़रूरत पड़े, व्हेन इट इज़ नेसेसरी, तब उसका यूज़ करना चाहिए। ये दो चीज़ नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज के साथ होनी चाहिए क्योंकि वो ख़त्म हो जाएंगे वरना। और तीसरा पॉइंट यहाँ पे ये भी बताया गया, ये भी एडवाइस दी गई है कि ऐसे भी अटेम्प्ट्स होने चाहिए कि क्वांटिटी यदि हम इस रिसोर्सेज की बढ़ा सकते हैं तो हमें बढ़ानी चाहिए। उसके बाद डिटेल में अभी हम आगे जा रहे हैं, फोर्थ पॉइंट में ये लिखा है कि जो रिसोर्सेज चीपर है, इजीली अवेलेबल है, जैसे कि लैंड, जैसे कि वाटर वगैरह इजीली अवेलेबल है, चीप है, तो उसे हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए। सस्ते में मिलता है इसका मतलब ये पूरा का पूरा खा जाएंगे क्या, इंस्टेड उसे हमें स्पेयरिंगली यूज़ करना चाहिए फॉर फ्यूचर यूज़। उसके बाद यहाँ पे लिखा है कि रिसोर्सेज जो लिमिटेड क्वांटिटी में है उसे कंजर्व करना चाहिए। फिर यहाँ पे लिखा है अल्टरनेटिव ऑप्शन उसका ढूंढना चाहिए। और फिर सेवन्थ पॉइंट में लिखा है लॉज हमें बनाने चाहिए। जो बोल्ड पॉइंट है ना वो आप दिमाग में याद रख लो, पूरा पॉइंट आप एग्जाम में सीधा लिख सकते हो, पेन रुकेगी नहीं आपकी एग्जाम में लिखते वक्त। ये पॉइंट है, नेसेसरी लॉज बनाने चाहिए और स्ट्रिक्टली उसे फॉलो करवाने चाहिए, बनाने से कुछ नहीं होता है। और लास्ट पॉइंट में लिखा है कि सारे के सारे फैक्ट्स इसके बारे में पब्लिक को बता के पब्लिक को अवेयर करनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पे सोइल फॉर्मेशन, मतलब सोइल कैसे बनती है, मिट्टी कैसे बनती है, उसके बारे में बताया गया है। Define soil formation, define soil, ये सारी चीज़ें आपको पूछ सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे दी गई है information about the soil, define soil, soil क्या है, बनती कैसे है। The part of the surface, surface का जो पार्ट है where in the vegetation grow, जहां पे ट्रीज उग सकते हैं उसे सोइल कहते हैं। The part of the surface where in the vegetation grows is called soil. दूसरा यहाँ पे दिया गया thin layer compose of various elements, कई सारे एलिमेंट्स मिल के जो थीन लेयर ऊपर बनाते हैं ना अर्थ के सरफेस ऊपर, उसे भी सोइल कहा जाता है। उसमें क्या क्या मिक्स होता है तीसरा पॉइंट में दिया है, minerals, humidity, humus and air, ये सारी चीजें उसमें मिक्स होती है। फिर पेरेंटल रॉक भी उसके नीचे है, मतलब मेन पार्ट है पेरेंटल रॉक। उसके बाद सेवंथ पॉइंट है soil is formed due to the material available through the denudation process जो होती है, मैंने पूरी अच्छे से समझाई है। बड़े बड़े पत्थर जब एकदम पार्टिकल्स बन जाते हैं, धूल मिट्टी हो जाते हैं, इस प्रोसेस से सोइल बनती है।
हजारों नहीं पर मिलियंस ऑफ ईयर लग जाते हैं सोइल बनने में, एक दो पाँच साल नहीं, मिलियंस ऑफ ईयर्स, जैसा पेट्रोलियम में लग जाते हैं उतने। फिर यहाँ पे सिक्स पॉइंट में बताया है कि तीन और चीजें मिक्स होती है सोइल बनने में, biotic remnants, humidity and air, ये भी याद रखा जाए। सेवन पॉइंट में लिखा है इन अदर वर्ड, दूसरे वर्ड में हम कहें तो soil is a natural mixture of mineral है, बायोटिक एलिमेंट्स है। ये दो चीज जब मिलती है तभी जाके सोइल में कैपेसिटी आती है ट्रीज को, वेजिटेशन को ग्रो और डेवलप करने की। तो ये है सोइल फॉर्मेशन का पूरा पॉइंट। आपको पूछ सकते हैं वो, तो आपको लिखना होता है यहाँ पे पॉइंट वाइज आपके सामने है। ये सारी नोट्स भी अवेलेबल है मेरी व्हाट्सएप पे, आप जब भी मुझे भेजोगे मैं आपको भेज दूंगा। सोइल क्या है यहाँ पे देखो उसके बारे में, upper most layer of the crust of the earth, सबसे ऊपर का लेयर है इसको सोइल, जिसमें minerals and biotic elements necessarily होते हैं क्योंकि ट्रीज को ग्रो और डेवलप करने में जो लास्ट पॉइंट हमने पढ़ लिया वही यहाँ पे थोड़े अलग वर्ड्स में दिया है। Although their proportion is not same everywhere, soil हर जगह पे एक जैसी नहीं होती है भाई, हर एक जगह पे अलग अलग सोइल होती है। The soil is the layer of the surface of the matter formed due to the mixture of scattered material of the parental rocks and vegetation. Vegetation मतलब ट्रीज का मटेरियल एंड पेरेंटल रॉक जो डेन्यूडेशन की प्रोसेस से बनता है वो सारा मटेरियल जब पूरा लेयर बनाता है तब जाके सोइल की सरफेस बनती है। Force of air and force of water की वजह से जो बड़े बड़े पत्थर एक जगह से दूसरी जगह जो भागते रहते हैं, ट्रांसपोर्ट कर, करते रहते हैं, उसकी जगह बहुत धीरे धीरे जो घिस जाते हैं और एकदम पार्टिकल मिट्टी हो जाता है, वो प्रोसेस है यहाँ पे थिन लेयर बना देते हैं अर्थ की सरफेस के ऊपर। ये भी फैक्टर है सोइल को बनाने का। उसके बाद यहाँ पे लिखा फिफ्थ पॉइंट है humus fan due to the disintegration of decay of vegetation and insect. जो भी इंसेक्ट है और जो भी वेजिटेशन है, ट्रीज है वो वगैरह जो भी मर जाते हैं, सड़ जाते हैं, उसके बाद वो मिट्टी में मिल जाते हैं और ह्यूमस बन जाते हैं। उसके बाद biotic elements important role play करते हैं वेजिटेशन को ग्रो करने में, because biotic element का सबसे बड़ा प्रदान है। उसके बाद क्लाइमेटिक इंपैक्ट बड़ी है, सेवन पॉइंट याद रखना, समझना, एकदम याद रखना। Duration of soil is important and widespread that soil is formed of different types of rocks in that region over a long period is the same. Climate एक है, पेरेंटल रॉक अलग अलग है, तो मिट्टी भी अलग अलग होनी चाहिए, सोइल भी अलग अलग होनी चाहिए, पर क्लाइमेट एक जैसा है तो चाहे डिफरेंट डिफरेंट पेरेंटल रॉक से भी अलग अलग मिट्टी नहीं बनती है, एक जैसी मिट्टी बन जाती है, because climate same है। पेरेंटल एक ही है पेरेंटल रॉक्स और एक ही जैसी मिट्टी बननी चाहिए, पर उस एरिया में क्लाइमेट अलग अलग है तो एक ही पेरेंटल रॉक से बनने वाली मिट्टी डिफरेंट डिफरेंट हो जाएगी, बिकॉज ऑफ क्लाइमेट डिफरेंट, मिट्टी डिफरेंट, पेरेंटल रॉक का कोई रोल नहीं है जितना रोल क्लाइमेट का है। सो सोइल को क्लासिफाई करने में लास्ट पॉइंट में लिखा है कि colour, climate, parental rock, structure and humus, इन सबको बेस बना के सोइल को एकदम क्लासिफाइड करा गया है। देखो कितने क्लासिफिकेशन है यहाँ पे।
किसने क्लासिफिकेशन करा है वो सबसे दे, पहले देख लो, एक मार्क में आपकी स्कूल के एग्जाम में आपको पूछ सकते हैं। Indian Council of Agricultural Research, जिसे शॉर्ट में कहते हैं आईकार। देखो कितने यहाँ पे है, alluvial soil, red soil, black, laterite, desert, mountain, forest and marshy और पीटी सॉइल। इसके बारे में हमें यहाँ पे जानना है। एलुवियल सॉइल सबसे पहले है, उसका 43% प्रपोर्शन है पूरे इंडिया में, 43% वो फैली हुई जितनी लैंड है उसमें। नॉर्दर्न प्लेन में सबसे ज़्यादा हिमालय के आसपास, यहाँ पे देखो ब्रह्मपुत्रा वैली ईस्ट से लेकर वेस्ट में सतलुज रिवर तक फैली हुई है एलुवियल सेल सॉइल, सेल नहीं। उसके बाद डेल्टा रीजन की बात करें तो नीचे महानदी, साउथ में गोदावरी, कृष्णा, कावेरी रिवर में भी एलुवियल सॉइल बड़ी फैली हुई है। तीसरा पॉइंट में ये लिखा है कि एलुवियल सॉइल का फॉर्मेशन कैसे होता है, बनती कैसी है, तो रिवर में जो एलुवियल डिपोजिशन रिवर्स लेती लेके आती है उससे ही ये सॉइल बन जाती है। उसके बाद इसमें कौन कौन सी चीज़ है सबसे ज़्यादा है, पोटाश है, फॉस्फोरिक एसिड है एंड लाइमस्टोन है इसमें। लेस प्रपोर्शन मतलब वो कौन सी चीज़ है जो कम है उसमें नाइट्रोजन है, ह्यूमस। और यदि एक सवाल आपको ये भी पूछा जाए स्कूल के एग्जाम में, नाइट्रोजन कंटेंट को स्टेबलाइज करने के लिए एलुवियल सॉइल में क्या उगाना पड़ता है, क्या ग्रो करना पड़ता है, पल्सेस उगानी पड़ती है। और ये भी पूछ ले कि पल्सेस उगाकर हम एलुवियल सॉइल में क्या स्टेबलाइज कर सकते हैं, नाइट्रोजन स्टेबलाइज कर सकते हैं। और क्रॉप्स यहाँ पे है wheat, paddy, sugar cane, jute, cotton, maize, oil seeds, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे उगा सकते हैं उसमें, कहाँ पे, एलुवियल सॉइल में। उसके बाद है रेड सॉइल, 19% इंडिया में फैली हुई है। तमिलनाडु पेनिनसुलर से लेकर बुंदेलखंड नॉर्थ तक फैली हुई है, राजमहल हिल्स ईस्ट से लेकर वेस्ट में कच्छ तक फैली हुई है गुजरात में। इसी सॉइल राजस्थान में भी कुछ पार्ट्स में है। इस सॉइल का कलर रेड क्यों है, क्योंकि इसमें फेरिक ऑक्साइड है। कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे और कई सारे स्टूडेंट्स ने मुझे बताया था कि फेरिक ऑक्साइड और आयरन ऑक्साइड दोनों एक ही पे, मुझे भी पता है दोनों एक ही है, पर यहाँ पे रेड सॉइल में फेरिक ऑक्साइड है तो लिखना आपको फेरिक ऑक्साइड ही है, यहाँ पे आयरन ऑक्साइड नहीं घुसेड़ना है। चेक करने वालों ने आंसर शीट में यहाँ पे आयरन ऑक्साइड नहीं लिखा तो आपका गलत हो सकता है। तो यहाँ पे रेड सॉइल की बात आए तो फेरिक ऑक्साइड ही आपको लिखना है, उसी की वजह से इसका कलर रेड है। और जैसे जैसे नीचे नीचे खोदते जाओगे तो यहाँ पे लिखा है इट बिकेम्स येलो, वो येलो हो जाएगी। इसमें कौन कौन सी चीज़ें फाउंड नहीं है, मतलब नहीं मिलती है, लाइम, ग्रेवल मतलब छोटे कंकड़ एंड कार्बोनेट इसमें नहीं है। डेफिशिएंसी मतलब कमी, कौन कौन सी चीज़ की कमी है इस सॉइल में, lime, magnesium, phosphate, nitrogen, potash इसमें नहीं है। Crops like millet, cotton, wheat, jowar, linseed, groundnut, potato इसमें आप उगा सकते हो। इसके बाद ब्लैक सॉइल है। ब्लैक सॉइल का पॉइंट इंपॉर्टेंट है, तीन मार्क के लिए भी आ सकता है। ब्लैक सॉइल का दूसरा नाम क्या है, पहली लाइन में लिखा है रेगर सॉइल। कितने परसेंटेज इंडिया में फैली हुई है, 15%। क्यों फैली हुई है, दूसरे पॉइंट में लिखा है डेक्कन लावा की वजह से। डेक्कन लावा जैसे स्प्रेड हुआ ब्लैक सॉइल फैलती गई। यहाँ पे महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, वेस्ट मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक के पार्ट में भी है। गुजरात में कहाँ कहाँ पे है ये ब्लैक सॉइल, सूरत, भरूच, नर्मदा, वडोदरा, तापी, डांग में।
लावा रॉक्स और क्लाइमेट, इन दोनों चीज़ों ने मिलकर बड़ी इफेक्ट इसके ऊपर करी, इंपॉर्टेंट रोल है इसका इस सॉइल को फॉर्मेशन करने में। कौन कौन? लावा रॉक्स एंड क्लाइमेट। उसके बाद यहाँ पे सिक्स पॉइंट में लिखा है कि ये कौन कौन सी चीज़ इस सॉइल में भर भर के ठूस ठूस के रखी है। Iron, lime, calcium, potash, aluminium, magnesium carbonates, ये सारी चीजें इसमें भर भर के रखी है। इस सॉइल को क्वाइट फर्टाइल, एकदम फर्टाइल सॉइल मानी जाती है। Black soil is considered to be quite fertile soil. एक मार्क आपको ये दिला सकता है स्कूल के एग्जाम में आपकी। This soil also has the capacity of retaining more moisture. गीलापन ये मॉइस्चर को रिटेन कर लेता है, पकड़ लेता है, छोड़ता नहीं है। इसमें ये खास बात है। और यदि एक बार मॉइस्चर उड़ गया और ये ब्लैक सॉइल ड्राई हो गई तो इसमें फिशर्स हो जाती है, मतलब इसमें क्रैक पड़ जाती है, दरारें पड़ जाती है। क्या क्या उगा सकते हो? Cotton, linseed, mustard, groundnut, tobacco, उड़द, ये सारी चीज़ें इसमें उगा सकते हो। इलेवंथ पॉइंट में ये लिखा है कि ये सॉइल कॉटन क्रॉप के लिए सबसे सूटेबल है, इसीलिए इसका तीसरा नाम भी है ब्लैक कॉटन सॉइल। पहला नाम ब्लैक सॉइल, दूसरा रेगर सॉइल और तीसरा है ब्लैक कॉटन सॉइल। याद रखा जाए। लैटराइट सॉइल, इसमें लैटराइट वर्ड है वो लेटिन है, लेटर का मतलब होता है ब्रिक। इसमें कलर रेड इसलिए है आयरन ऑक्साइड। देखो यहाँ पे आया ना, लैटराइट सॉइल के बारे में पूछे तो यहाँ पे फेरिक ऑक्साइड नहीं लिखना है, मुझे पता है दोनों एक है। हाँ, फिर अपना नॉलेज अपने पास रखो, यहाँ पे यही लिखना है आयरन ऑक्साइड, क्योंकि कई बार आंसर शीट में ये होता है तो गलत हो जाता है, ध्यान में रखा जाए। When this soil becomes wet, ये जब वेट हो जाती है, गीली हो जाती है तो बटर जैसी हो जाती है, एकदम स्मूथ। पर यदि एक बार ये ड्राई हो गई ना, very hard, very hard. Fourth point में ये लिखा है कि it is form due to the change of dry and moist climate बदलता रहता है, इसकी वजह से इसमें सिलिका बेस्ड मटेरियल जो होता है वो रुक जाता है, प्रिवेंट हो जाता है। That's why यहाँ पे this soil has developed in the higher area of peninsular plateau. Bharat के साउथ के एरिया में ये सोइल ज़्यादा डेवलप हुई है, हायर एरियाज में। This soil contains, इसमें क्या क्या चीज़ है, आयरन है, पोटाश है, एल्यूमिनियम है। ये सोइल इतनी फर्टाइल नहीं है जितनी ब्लैक है, ये लेस फर्टाइल सोइल है। यहाँ पे वर्ड पे ध्यान दिया जाए, लेस फर्टाइल है। But cotton, paddy, ragi, sugar cane, tea, cashew, coffee, इन सारी चीज़ों को आप उगा सकते हो क्योंकि इसमें फर्टिलाइजर आप डाल रहे हो। फर्टिलाइजर नहीं डाल रहे हो तो कुछ नहीं उगने वाला है यहाँ पे। याद रखा जाए कि यहाँ पे ये पेनिनसुलर प्लेटो मतलब साउथ में ये सॉइल, लेटराइट सॉइल डेवलप हो रही है, मतलब साउथ में आप टी, कॉफ़ी, कैशू सारी चीज़ें, रागी, पेडी वहाँ पे ज़्यादा उगाते हो, तो ये साउथ की बात आए, लेटराइट सॉइल की बात आए, तो अब आपको साउथ में घुस जाना है पूरा। उसके बाद यहाँ पे देखो डेजर्ट सॉइल है। डेजर्ट सॉइल कहाँ पे होती है? डेजर्ट का मतलब ही है क्या है, यस, डेजर्टेड एरिया। तो ये एरिड और सेमी एरिड रीजन में होगी क्या, क्योंकि वहाँ पे धूप ज़्यादा होती है या मीडियम धूप होती है। ये सॉइल डेजर्ट है मतलब सैंडी है और इनफर्टाइल है, इसमें कुछ खास चीज़ उगती नहीं है। डिसोल्व मिनरल्स इसमें होते हैं ज़्यादा, कहाँ पे मिलेगी? डेजर्टेड एरिया इंडिया में कहाँ पे है? राजस्थान, हरियाणा, यस वहाँ पे मिलेगी। सदर्न पंजाब में भी मिल जाती है ये सॉइल। गुजरात में कहाँ पे है डेजर्ट एरिया? कच्छ, यस कहाँ, कच्छ में मिल जाती है। और सौराष्ट्र के कुछ पार्ट्स में इरिगेशन फैसिलिटी है तो आप डेजर्टेड सॉइल में क्या उगा सकते हो? मिलेट एंड ज्वार, बस दो चीज। उसके बाद यहाँ पे है माउंटेन सॉइल, मतलब आपको ऊपर चले जाना है। कहाँ पे स्लोपी रीजन ऑफ हिमालय 2700 टू 3000 की हाइट जब आती है तब ये सॉइल माउंटेन सॉइल मिलती है। एक ही सॉइल आठ में से ऐसी है जिसके बारे में लिखा गया है अंडर डेवलप सॉइल है ये, ठीक है। इसके बाद है this soil is found कहाँ पे मिलती है? आसाम, दार्जिलिंग, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, कश्मीर, ये सारे वो स्टेट्स हैं जहाँ पे हिमालय है, ठीक है। तो आपको याद रखना है आसाम, दार्जिलिंग, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश एंड कश्मीर। फिर यहाँ पे इस हिमालय में है तो मतलब 2700 और 3000 मीटर की हाइट पे है। वहाँ पे कौन कौन से ट्रीज है इस हाइट पे? दो है, पाइन एंड टी ट्रीज। उस अल्टीट्यूड में, उस ऊंचाइयों पे, उस हाइट पे ये सारी मिट्टी मिलती है आपको माउंटेन सॉइल। फॉरेस्ट सॉइल, जहाँ पे माउंटेन सॉइल खत्म हो जाती है वहाँ से फॉरेस्ट सॉइल शुरू होती है। 3000 से 3100 मीटर तक ये होती है। कैनिफरस फॉरेस्ट ऑफ हिमालयाज में। सह्याद्री रीजन वो साउथ में आता है, ईस्टर्न घाट्स वो भी साउथ में आता है, और तेराई रीजन वो फिर चला जाता है नॉर्थ में। दूसरा पॉइंट यहाँ पे है कि इस चीज़ जो ये है फॉरेस्ट सॉइल, यहाँ पे लिखा है the surface of the earth is covered by the shaded leaves. Trees के लीव्स जैसे ही नीचे शेड होते हैं, मतलब नीचे ऑटोमेटिकली गिरते हैं, तो जैसे जैसे समय जाता है वो सारे लीव्स सड़ जाते हैं, डिके हो जाते हैं और वो मिट्टी के साथ घुल मिल जाते हैं, और इसलिए जैसे वो सड़ जाते हैं तो उसका कलर ब्लैक हो जाता है, तो मिट्टी भी ब्लैक हो जाती है। पर सिर्फ मिट्टी वो ब्लैक नहीं रहती है, देखो तीन पॉइंट में लिखा है ब्लू और रेड बन जाती है जैसे जैसे उस मिट्टी को आप नीचे खोद के जाते हो। और ये ईस्टर्न घाट्स पे और हिमालयाज के हाई रीजन पे ये फॉरेस्ट सॉइल है, इसलिए वहाँ पे टी, कॉफ़ी और स्पाइसेस उगाए जाते हैं। उसके साथ साथ वीट, मेज और बार्ली, पैडी भी उगाई जाती है। लिमिटेड एरिया में ये सॉइल है, हर एक एरिया में नहीं है। फिर marshy and peaty soil last soil है ये ये ह्यूमिड रीजन में सबसे ज़्यादा है क्योंकि बायोटिक एलिमेंट्स का वहाँ पे अक्यूमुलेशन ज़्यादा है। उसके बाद यहाँ पे देखो खास करके मार्शी सॉइल की खास बात ये दूसरे पॉइंट में दिखाई दे रही है, रेनी सीजन जब होती है और जहाँ पे मार्शी सॉइल है वो पूरी लैंड, पूरा एरिया सबमर्ज अंडर वाटर, पानी में पूरा सबमर्ज हो जाता है। और जैसे ही वो पानी रिसीड हो जाता है, मतलब चला जाता है, पैडी मतलब राइस वहाँ पे उगाया जा सकता है क्योंकि राइस नीड्स मच वाटर। फिर तीसरे पॉइंट में यह बात बताई गई है कि बायोटिक एलिमेंट्स एंड मिनरल्स इस सोइल में बहुत है, फिर भी फिर भी यहाँ पे फॉस्फेट एंड पोटास की कमी है, इनसफिशिएंसी है।
फिर ये सोइल कहाँ मिलते हैं? Orissa, West Bengal, coastal Tamil Nadu, central area of northern Bihar and Almora district of Uttarakhand. ये भी लिमिटेड है। फिर यहाँ पे है सॉइल इरोजन। सॉइल इरोजन क्या होता है वो फर्स्ट एंड सेकंड पॉइंट में यह है, साफ साफ दिया गया है। सॉइल इरोजन मीन्स मैं आपको सीधा सीधा बता देता हूँ, वो जो भी लैंड के पार्टिकल्स है वो एक जगह से दूसरी जगह थ्रू वाटर और through the air force, plane नहीं है, हवा की लहरें स्पीड में जो हवा जब बहना शुरू होती है और उसके साथ एक जगह से दूसरी जगह जो लैंड के पार्टिकल्स चले जाते हैं उसे कहते हैं सॉइल इरोजन। यहाँ पे दूसरा देखो, इन अदर वर्ड्स में कहा faster transportation of the particles of the surface land, एक जगह से दूसरी जगह चले जाना नेचुरल फोर्सेस मतलब एयर एंड वाटर के थ्रू, उसे कहते हैं सॉइल इरोजन। कई साल लग जाते हैं सॉइल के अपर लेयर को फॉर्म होने में। If the soil particles are on the way, यदि वो यहाँ से दूसरी जगह भाग जाते हैं, हेवी रेन हो या स्टॉर्मी विंड हो उसकी वजह से, तो एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन जो है वो डिक्रीज हो जाता है, क्योंकि जो इस सोइल में वेजिटेशन को ग्रो करने की जो ताकत होती है, कैपेसिटी होती है, वो अपर लेयर तो ट्रांसपोर्टेशन होके हवा और पानी के थ्रू कहीं और चला गया, तो प्रोडक्शन फिर आएगा नहीं। It is extremely necessary to maintain the upper layer of the agriculture, बचाना बहुत जरूरी है। And so the soil erosion should be prevented. Prevent करने के लिए क्या क्या करना चाहिए देखो, control grazing activity, plantation should be carried out, contour method में लगाना चाहिए, स्लोपी रीजन्स में भी लगाना चाहिए, जो फैलो लैंड है मतलब बंजर जमीन है वहाँ पे ट्रीज प्लांट करने चाहिए, रिवर और स्ट्रीम्स में चेक डैम बनाने चाहिए, कल्टिवेशन हमें बड़ा डीपली करना चाहिए ताकि पानी की जो स्पीड होती है बहने की उसे हम रिड्यूस कर सकें। और यहाँ पे है सोइल कंजर्वेशन, ये पॉइंट भी आपको तीन मार्क के लिए आ सकता है, याद रखा जाए। सोइल कंजर्वेशन क्या है? मिट्टी को बचाने की बात है, मिट्टी को मेंटेन करने की बात है। Means to prevent the soil erosion and to maintain its quality. Soil erosion ना हो जाए, मिट्टी बह के कहीं चली ना जाए और उसकी क्वालिटी बची रहे, वो सोइल कंजर्वेशन का मतलब है। Soil conservation is directly connected to return the soil particles at their original places. Conservation का सीधा कनेक्शन किसके साथ है? जहां पे सोइल के पार्टिकल्स है ओरिजिनल जगह पे वहीं रहने चाहिए, वो ट्रांसपोर्ट होके कहीं और नहीं चले जाने चाहिए। That is the main point, main connection है यहाँ पे, एम है मेन। डिफरेंट रेमेडीज यहाँ पे यूज करी गई है सोइल कंजर्वेशन करने के लिए, पर वर्ल्ड में अलग अलग जगहों पे अलग अलग मिट्टी में अलग अलग सिचुएशन में अलग अलग रेमेडीज मतलब सॉल्यूशन होता है। इफ यदि हम सोइल को कंजर्व नहीं करते हैं तो फ्लड के चांसेस भी बढ़ जाते हैं और कई बार तो प्रॉपर्टी और लाइफ के भी रिस्क हो जाते हैं, जैसे कि केदारनाथ का फ्लड, कई सारे एग्जाम्पल है। So soil conservation is very much necessary. फिर यहाँ पे रेमेडीज ऑफ सोइल कंजर्वेशन, ये भी पॉइंट आपको आ सकता है तीन मार्क में, याद रखा जाए। या यहाँ पे है remedies of soil conservation. Soil conservation को सॉल्यूशन, मतलब यहाँ पे सॉल्यूशन बताया गया है कि सोइल को कंजर्व कैसे करा जाए। पहला पॉइंट है roots of the trees is in forest cover hold of the soil particles. Soil के पार्टिकल्स को ट्रीज के रूट पकड़ लेते हैं, होल्ड कर देते हैं, कहीं जाने नहीं देते, इसीलिए ट्रीज वेरी यूजफुल। दूसरा है plant trees in the river gorges and mountain slope. दोनों जगह पे ट्रीज सबसे ज़्यादा प्लांट करने चाहिए, माउंटेन का स्लोप हो या रिवर के गोर्जेस हो। फिर तीसरा पॉइंट यहाँ पे है डेजर्ट जहाँ से ख़त्म होता है और डेजर्ट जहाँ से शुरू होता है वहाँ पे ट्रीज लगा देने चाहिए ताकि डेजर्ट एडवांस ना हो पाए, डेजर्ट आगे ना बढ़ पाए, ट्रीज है तो वो आगे नहीं बढ़ पाएंगे। ये भी थर्ड एंड फोर्थ पॉइंट में किया गया है। फिर फिफ्थ पॉइंट, रिवर का फ्लड जब आता है, रिवर में जब फ्लड आता है, control out of control situation हो जाती है, तब हम दो चीज़ कर सकते हैं। फिफ्थ पॉइंट में लिखा है diverting their flow in the other rivers. दूसरी रिवर में जिस रिवर का फ्लड आया है, जिस रिवर में उसका फ्लड हम दूसरी रिवर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये पहले से प्लान स्टेप होने चाहिए। या फिर ड्राई रिवर बेड्स, जहाँ पे वाटर है ही नहीं, सिर्फ रिवर बेड है, वहाँ पे हम डाइवर्ट कर सकते हैं। फिर सिक्स पॉइंट, अनरिस्ट्रिक्टेड पेस्चर्स जो होता है, घास चारा जो चरते रहते हैं एनिमल्स, उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन यदि नहीं रहा तो यदि वो घास ऊपर से ख़त्म हो जाता है तो सोइल लूज हो जाती है। माउंटेन एरिया में खास इसे प्रिवेंट करना चाहिए। फिर हॉरिजॉन्टल कल्टीवेशन भी होना चाहिए, टेरेस फार्मिंग भी होना चाहिए। और लास्ट पॉइंट में लिखा है humus content should be added to the soil which has lost its fertility. जिस सोइल में आ, उसकी फर्टिलिटी चली गई है वहाँ पे ह्यूमस मतलब फर्टिलाइजर्स हमें डालने चाहिए नेचुरली, ताकि उसकी फर्टिलिटी वापस आ जाए। इसी के साथ यहाँ पे पॉइंट खत्म हो गई और चैप्टर भी आराम से खत्म हो गया।